खबरों में आप आगे बढ़ते हैं। प्रयागराज में सरकारी बस के कंडक्टर पर हमले से जुड़ी ये बड़ी खबर आपको बता दें, पुलिस ने आरोपी B.Tech स्टूडेंट लारेब हाशमी के घर से एक लैपटॉप बरामद किया है और सूत्रों के मुताबिक इस लैपटॉप में पुलिस को कई धर्म विशेष से जुड़े वीडियोस भी मिले हैं। इसके साथ ही लारेब के मोबाइल फोन पर भी कई धर्म विशेष से जुड़े फोटोज और वीडियोस सामने आए हैं। बता दें आपको कि शुक्रवार को प्रयागराज में 20 साल के छात्र लारेब हाशमी ने सरकारी बस के कंडक्टर पर हमला कर दिया था। हाशमी के हमले में बस का कंडक्टर गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसके बाद आरोपी धार्मिक नारे लगाते हुए वहां से भाग निकला था। बाद में पुलिस ने उसको पकड़ लिया। अब यूपी एसटीएफ इस पूरे मामले में लगातार जांच कर रही है और आरोपी से पूछताछ भी यूपी एसटीएफ की टीम की तरफ से की जा रही है। इसका एक भागते हुए का वीडियो भी सामने आया था और जिसमें वो धार्मिक नारेबाजी कर रहा है। तो देखिए, लारेब हाशमी प्रयागराज के यूनाइटेड इंजीनियरिंग कॉलेज में बीटेक फर्स्ट ईयर का छात्र था। हर दिन की तरह वो तीन दिन पहले भी सरकारी बस से कॉलेज की तरफ जा रहा था। बस में उसकी साथी छात्राएं भी मौजूद थी। जो उसने जानकारी दी है अभी तक की पूछताछ में, उसके मुताबिक इसी दौरान दस रुपए के टिकट को लेकर हाशमी का कंडक्टर के साथ यानी कि हरिकेश से विवाद हो गया और आरोप यह है कि कॉलेज की छात्राओं के सामने ही कंडक्टर ने उसे अपमानित किया। ऐसे में कंडक्टर के अपमान से गुस्साए हाशमी ने बदला लेने की ठान ली थी और उसके बाद उसने इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया है। ये अभी तक लारेब हाशमी के द्वारा बताई गई बातें हैं, लेकिन अभी जो लैपटॉप और कुछ दस्तावेज बरामद हुए हैं उससे ये सीधे तौर पर हम कह सकते हैं कि ये मामला किसी और मामले से भी जुड़ा हो सकता है। तो गुस्सा हाशमी ने कंडक्टर से बदला लेने की ठानी और उसके बाद उसने इस पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया। कंडक्टर के ऊपर उसने हमला बोल दिया और उसके बाद वो भागने लगा वहां से, जिसके बाद उसके जो वीडियो सामने आया है उसमें धार्मिक नारे लगाने की बात भी की जा रही है और वो वीडियो भी सामने आया है। विशाल रघुवंशी हमारे साथ जुड़े हुए ज्यादा जानकारी के साथ। विशाल, अब जो लैपटॉप लारेब हाशमी का बरामद किया गया है उसमें कई फोटोज और वीडियो सामने आए हैं। उन फोटोज और वीडियो से ये क्या माना जाए कि कहीं ना कहीं तार किसी और मामले से जुड़े हुए हैं, जो लारेब हाशमी के द्वारा कहा गया है कि उसने सिर्फ कंडक्टर से बदला लेने के लिए इस तरह का कदम उठाया, लेकिन कोई और मामला भी हो सकता है पीछे।
देखिए, बिल्कुल लारेब हाशमी के जो घर से बाकायदा जब टीम पहुंची तो उसने इस बात को लेकर उसके घर वालों से भी बातचीत की। इसके साथ साथ उसके घर से एक लैपटॉप बरामद किया है। यूपी एटीएस की टीम भी कल पहुंची थी, पुलिस की टीम भी पहुंची थी। और सबसे महत्वपूर्ण है बात है कि लैपटॉप के अंदर से तमाम कई ऐसे वीडियोस मिले हैं जो भड़काऊ वीडियोस हैं। इसके साथ ही उसके फ़ोन से भी कुछ ऐसी फोटोज़ मिली हैं, कुछ वीडियोस मिले हैं जो इस बात का इशारा कर रही है कि वो कहीं ना कहीं से किसी के संपर्क में आया था, क्योंकि जिस तरह से उसने घटना को अंजाम देने के बाद जो वीडियो बनाया वो एक संकेत देता है जो रेडिकलाइज किए जाते हैं तमाम युवा जो आतंक के रास्ते पर जाते हैं, उस तरह का संकेत जो है वो दिखाई पड़ा था। अब ऐसे में पुलिस अपने हर पहलुओं पर जांच कर रही है। वो केवल जो लारेब ने जो कहानी बताई है कि उसका विवाद हो गया था बस कंडक्टर से और उसके बाद उसने पूरी घटना को गुस्से में अंजाम दिया, तो उस थ्योरी को ही नहीं मान रही है पुलिस और एटीएस अब अपने हर एंगल पर जांच कर रही है। अब जो ये वीडियोस मिले हैं, इसके साथ साथ उसने जो तमाम बातें वीडियो में कही थी उन सब चीज़ों का भी मिलान किया जा रहा है। पाकिस्तान के जो एक मौलाना का जिक्र किया जा रहा है, एक संगठन का जो जिक्र किया जा रहा है, उसका भी जो है पूरा जो पूरा तथ्य है वो खंगाला जा रहा है। जो लारेब के दोस्त हैं या उसके जो रिश्तेदार हैं उनसे भी अलग अलग पूछताछ की जा रही है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो वीडियोस उसके लैपटॉप में मिले हैं, फोन में मिले हैं, जो फोटोज मिली हैं, वो बहुत ज़्यादा आपत्तिजनक है। देश विरोधी विरोधी के तौर पर इसको देखा जा रहा है इस वीडियोस को। तो ऐसे में ये वीडियोस उसके पास कैसे आए, क्या उसने डाउनलोड किए थे या उसको किसी ने दिया था, इस तरह की तमाम चीज़ें हैं जिनके जवाब फिलहाल जांच एजेंसियां जो है वो खंगाल रही हैं।
ठीक विशाल, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो वीडियोस जो बरामद हुए हैं, फोटो जो सामने आई है, उससे ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं लारेब हाशमी के तार किसी ना किसी से जुड़े हुए थे, वहां तक तार पहुंचते हैं। यूपीएसटीएफ की टीम लगातार कार्रवाई कर रही है। इस मामले को लेकर क्या खुलासा होता है, Zee News इस पर अपनी नजर बनाकर रखेगा।
Zee News.